दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत बड़ी सौगात। जी हाँ दोस्तों, SSC, bank, railway, UP triple SC, UPSC और यूपी पुलिस, इन परीक्षाओं में आज तक के इतिहास में सबसे ज़्यादा पूछे गए 5000 सवाल हम आपके लिए लेकर आए हैं। इसको प्राप्त करने के लिए आपको करना क्या होगा, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको 150 लेक्चर का लिंक मिल जाएगा, आप एक एक करके सारे लेक्चर देख सकते हैं। या फिर आपको चाहिए इन सभी प्रश्नों का पीडीएफ, तो आप एक काम करिए, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में किसी भी एक लिंक पर क्लिक करिए और हमको जाकर Unacademy फॉलो कर लीजिए, आपको इन सभी प्रश्नों का पीडीएफ बिल्कुल फ्री प्रोवाइड किया जाएगा।
दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। रेलवे ग्रुप डी का इंतजार बहुत से बच्चे कर रहे हैं जो कि बहुत जल्द आने वाला है, लेकिन आप सभी को पता होगा रिजल्ट आने के बाद आपका फिजिकल टेस्ट होना है, उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है और इस डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको कौन-कौन सी चीज़ लेकर जानी है इसके विषय में विस्तार से हम लोग बात करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना आपको देना चाहूँगा। आप हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe करें चाहे ना करें, लाइक करें चाहे ना करें, लेकिन नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में आपको एक चैनल का लिंक मिल जाएगा, जिसको जाकर तुरंत Subscribe कर ले, क्योंकि वहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें बिल्कुल फ्री प्रोवाइड की जाएंगी और व्हाटसप ग्रुप में बिल्कुल फ्री ऐड किया जाएगा। तो आइए जान लेते हैं पूरी खबर क्या, आखिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कौन-कौन सी चीज़ें आपको ले जानी है। तो खबर पढ़ लेते हैं जनसत्ता की आज की खबर है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। फर्स्ट लेवल पास करने के बाद दूसरे चरण की परीक्षा यानी कि पीईटी परीक्षा होगी, इसके लिए ब-, तारीख बाद में जारी की जाएगी। आइए देख लेते हैं। रेलवे भर्ती बोर्ड 13 फरवरी 2019 को ग्रुप डी परीक्षा का परिणाम घोषित करने वाला है, ऐसी उम्मीद जताई जा रही है। उम्मीदवार जो सीबीटी में उपस्थित हुए थे वे सभी अपने क्षेत्र की आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से फाइनल आंसर की और परिणाम देख पाएंगे। परिणामों की घोषणा होने के बाद सफल उम्मीदवारों को शारीरिक योग्यता परीक्षा पीईटी का सामना करना पड़ेगा। इस परीक्षा की तारीख बोर्ड द्वारा बाद में जारी की जाएगी। बता दें कि इससे पहले बोर्ड ने परीक्षा की आंसर की जारी की थी, जिस पर कुछ उम्मीदवारों ने आपत्ति भी दर्ज की थी। बोर्ड द्वारा गठित पैनल इस फिलहाल उम्मीदवार द्वारा दर्ज की गई आपत्ति की जांच कर रहा है। अगर कोई आपत्ति सही पाई जाती है तो फिर बोर्ड फिर से आंसर की जारी करेगा और फिर रिजल्ट घोषित कर दिए जाएंगे। रेलवे भर्ती बोर्ड ने उम्मीदवारों से आंसर की पर आपत्ति जताने के लिए प्रत्येक प्रश्न के लिए पचास रुपये की फीस भी वसूली है। यह पैसे तभी रिफंड किए जाएंगे जब संशोधित आंसर की में उनकी आपत्ति सही पाई जाती है। आइए देख लेते हैं कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आवश्यक होंगे। जी हाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं इंटरव्यू में ले जाने होंगे या दस्तावेज। कहने का मतलब ये है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको क्या-क्या चीज़ें ले जानी है। आरआरबी के इंटरव्यू बोर्ड के सामने अभ्यर्थी को खुद को नौकरी के लिए पूरी तरह से योग्य साबित करना होगा। बोर्ड के समक्ष दसवीं का एडमिट कार्ड, आवेदन के दौरान लगाई गई सभी मार्कशीट, स्थायी पते के प्रमाण पत्र के रूप में वोटर आईडी या फिर आधार कार्ड पेश करना होगा। ये सारी चीज़ें आपको ले जानी होंगी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के तहत, ठीक है। जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो ये सारी चीज़ें आपको प्रमाण के रूप में ले जानी होंगी। तो फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही। आगे की अपडेट के लिए हमसे जुड़े रहें। धन्यवाद।